हाय एवरीवन, तो True Engineer की पिछली वीडियो के अंदर हमने जो पार्ट वन जो देखा था उसके अंदर हमने super key, candidate key and primary key समझ लिया था, ठीक है। और हमने मेन इंपॉर्टेंट बात ये समझ ली थी कि यार अगर, अगर हमारे को टेबल गिवन है तो उसके अंदर हम सुपर की कैसे फाइंड करेंगे, कैंडिडेट की करेंगे एंड प्राइमरी की कैसे करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमने पिछले ही वीडियो के अंदर डिटेलिंग में देख लिया था। आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं डिफरेंट types of keys जो कि इनके अलावा हो सकती हैं। सो, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है बट ठीक है, तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है, पहली चीज़ समझेंगे which is called alternate key. अब अल्टरनेट की को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कैंडिडेट की कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो कैंडिडेट की क्या होता है, कुछ keys जो होती है प्राइमरी की हो जाती है उसमें से, एंड कुछ की मतलब हमेशा प्राइमरी की एक ही होगी और जो रिमेनिंग की बच गई वो हो जाएगी अपनी अल्टरनेट की। तो अल्टरनेट की मतलब सेकेंडरी की भी कहते हैं इसको, क्योंकि प्राइमरी की और सेकेंडरी को अगर मैं मिला दूं तो मेरे पास टोटल कैंडिडेट की बन जाएंगी, ठीक है। कि बात समझ में आ रही है? यस। तो मैं यहाँ पे आपको क्या बता रहा हूँ कि अगर आप कैंडिडेट की निकालोगे उसमें से एक तो मेरे पास प्राइमरी की बन जाएगी, बिल्कुल ठीक है, और जो बाकी बच गई वो सब क्या कहलाएगी, अल्टरनेट की कहलाएगी। तो अल्टरनेट की आप इस तरीके से बता दो। सो इस तरीके से आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो कैंडिडेट की को। ऐसे ही आप प्राइमरी की सिंगल ही एक ही होगी क्योंकि वो यूनिक होनी चाहिए प्राइमरी की। एंड अल्टरनेट की क्या है, जो अगर आपने मान लो यहाँ पे तीन कैंडिडेट की थी, एक हमने प्राइमरी की असाइन कर दी तो रिमेनिंग दो क्या बच गई, अल्टरनेट की बन गई, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अगर हम पिछले वीडियो के अंदर यहाँ पे ध्यान से देखें तो रोल नंबर को हमने सेट कर दिया था one two three four and this is the primary key, है ना। तो सपोज मैंने रोल नंबर को अगर प्राइमरी की बना लिया है तो मैं फ़ोन नंबर को क्या बना सकता हूँ, अल्टरनेट की बना सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो दूसरी चीज़ क्या, फ़ोन नंबर है यहाँ पे कैंडिडेट की के अंदर, ये कैंडिडेट की है, एक रोल नंबर हो चुका है एंड दूसरा फ़ोन नंबर। अगर रोल नंबर यहाँ पे प्राइमरी की है तो अल्टरनेट की क्या हो जाएगी, फ़ोन नंबर हो जाएगी। बात क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। एक बार डेफिनेशन देखोगे और समझ में आ जाएगा। So alternate key is also known as a secondary key because हमने देख लिया प्राइमरी की क्या होती है, यस, और जो रह गई हैं वो सारी सेकेंडरी की कहलाएंगी, है ना। कैंडिडेट की में एक प्राइमरी की है, बाकी सारी क्या होंगी, अल्टरनेट की और you can say secondary key. कहाँ से, is a candidate key that is not selected as a primary key. So candidate key में जो हमने प्राइमरी की सिलेक्ट नहीं करी है वो सब क्या होंगी, ऑल्टरनेट कीज होंगी, ठीक है जी भैया। A candidate key is a set of one or more columns in a table. अब वो एक भी हो सकता है और एक से ज़्यादा भी हो सकता है, एंड वो सब क्या होना चाहिए, यूनिकली होना चाहिए। यस, क्या हम फ़ोन नंबर से ईजिली बोल सकते हैं क्या यूनिक होगा? डेफिनेटली आप हर बार कह सकते हो कि फ़ोन नंबर यूनिक ही होगा हर एक व्यक्ति का, ठीक है।
समझ रहे हो? तो ऑल्टरनेट की भी क्या होंगी, यूनिक्स होंगी। So while a table can have multiple candidate keys, so one of them is choose as a primary key, बिल्कुल ठीक है, and remaining others are called alternate key. So अगर मेरे पास मल्टीपल कैंडिडेट की हैं तो उस केस में मेरे पास एक प्राइमरी की होगी एंड बाकी सारी क्या होंगी, ऑल्टरनेट कीज़ होंगी। क्लियर हो गई बात? हाँ भैया समझ में आ चुका है। ऑल्टरनेट की के बारे में एक डिटेलिंग में हमने एक ब्रीफ आइडिया ले लिया है। ओके, अब नेक्स्ट जो चीज़ है which is called foreign keys, and आप लोगों ने primary key and foreign key बहुत ज़्यादा सुना होगा। सो, अब यहाँ पे फॉरेन की क्या होती हैं वो समझते हैं। अब अगर आप लोग ध्यान से देखोगे सभी में हमने एक एक, एक टेबल की बात करी है, बट फॉरेन की में मल्टीपल टेबल्स के बीच में बात हो रही होती है, ठीक है। फॉरेन की क्या होती है? फॉरेन की मेन काम ये है कि मल्टीपल टेबल्स को लिंक फॉरेन की के थ्रू होती है, ठीक है। फॉरेन की का मेन काम यही है कि लिंक करना, ठीक है भाई, सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यही है। तो फॉरेन की कैसे पहचानोगे आप? तो मेन बात यह है, इनमें से इस टेबल को अगर आप ध्यान देखो, ये स्टूडेंट की डिटेल टेबल है एंड ये टेबल जो है स्टूडेंट मार्क्स टेबल है, इसमें आप मार्क्स देखोगे। अब यहाँ पे मेंशन नहीं है स्टूडेंट का नेम, बट क्या मेंशन है, कोर्स आईडी। तो यहाँ पे क्या देखें हम, कोर्स आईडी मेंशन है, यस भैया कोर्स आईडी यहाँ पे ही मेंशन है। तो इससे हम क्या पहचान जाएंगे कि एक जो टेबल है स्टूडेंट डिटेल टेबल, उसमें ये कोई ना कोई की तो होगी। अब इस ये डेफिनेटली यूनिक है, बिल्कुल ठीक है, तो ये क्या होगी, प्राइमरी की होगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं this key is the primary key of student detail table. And अब वो इस टेबल के लिए क्या बन जाएगी, फॉरेन की बन जाएगी। फॉरेन की मतलब इस टेबल से वो लिंक हो चुकी है ना, ये दोनों टेबल अब लिंक हो चुके हैं। मतलब कि अब अगर मैं ये वाला डायग्राम बना दूं इस तरीके से, ठीक है, एंड इसको मैं कुछ ऐसे ले लूँ एरो को एंड थोड़ा ऊपर कर दूँ, तो अब मैं ये कह दूंगा कि ये जो कोर्स आईडी डिनोट कर रहा है वो यही कर रहा है। मतलब कि अगर आप फाइनल टेबल बनाएंगे, फाइनल अब आपका मतलब ये है कि जो भी स्टूडेंट का नाम, जिसका रोल नंबर वन है, नाम उसका आर्यन है, उसके कोर्स आईडी है वन जीरो वन, एंड हमें क्या नहीं पता था, G P A which is called grade नहीं पता थे उसके, बट अब ग्रेड पता चल गया थ्री, क्योंकि one zero one course I D पे क्या ग्रेड बना है, तीन बना है। तो वन जीरो वन किसका है, आर्यन का है, जिसका रोल नंबर वन है। तो इस तरीके से हमने दोनों टेबल्स को क्या कर दिया, लिंक कर दिया। सो फॉरेन की का काम ही यही है कि एक जो पहला मेन टेबल होगा उसकी प्राइमरी की एंड जो नेक्स्ट टेबल है उनमें से भी उसकी स्कीमा मैच होना चाहिए। अब ये ज़रूरी नहीं कि कोर्स आईडी ही स्कीमा हो, यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे कोर्स आईडी लिखे एंड यहाँ पे सिंपल आईडी लिख दे, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये जो वैल्यूज़ हैं है ना, वो यहाँ पे मैच हो जानी चाहिए, जिससे कि हम आइडेंटिफाई कर पाएँ कि ये इसी स्कीमा की बात हो रही है। क्लियर है बात? यस। सो, ऐसे ही अगर मैं जिसका जी पी ए फोर है उस स्टूडेंट का नाम पता करना चाहूँ तो उसकी कोर्स आईडी वन ज़ीरो टू देखूंगा मैं, एंड वन ज़ीरो टू इस टेबल में देखूंगा तो उसका नाम क्या निकल आएगा, सचिन। तो सचिन का जी पी ए कितना बन गया, फोर बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम दोनों टेबल्स को लिंक कर सकते हैं with the help of foreign keys, ठीक है। क्लियर है बात? तो लिंकिंग करना मल्टीपल टेबल्स का।
वो कैसे पॉसिबल होगा with the help of foreign keys. And हम यहाँ से जीपीए वाला जो है ना ग्रेड्स हैं उनके बारे में आइडेंटिफाई कर सकते हैं विद their names, student के नेम्स के थ्रू, ठीक है। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया समझ में आ रही है। तो ये कॉन्सेप्ट किसका है? फॉरेन की का है, ठीक है, क्लियर हो गई, यस। अब मेन इंपॉर्टेंट बात है इसकी डेफिनेशन क्या होगी। तो foreign key is a field in a relational database table that is use to establish a link between two tables. तो क्यों यूज़ किया जाता है कि हम इसमें लिंकिंग कर सकें दो टेबल्स के बीच में, मल्टीपल टेबल्स के बीच में लिंकिंग पॉसिबल हो, जिसमें से एक यहाँ पे प्राइमरी की होगी एंड दूसरे टेबल से जो वैल्यू निकल रही है किसी थर्ड चीज़ की लाइक जीपीए, जीपीए इस टेबल के अंदर मेंशन नहीं था बट इस टेबल के अंदर है, तो हम इस दोनों को लिंक करके जीपीए का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं विद their corresponding names, ठीक है, क्लियर है, yes. It create a relationship between the tables by referencing the primary key of another table. तो ये जो लाइन लिखी गई है ये सेकंड लाइन बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस लिए यूज़ किया जाता है, टेबल के बीच में रिलेशनशिप के बारे में पता चल जाता है एंड क्या रेफरेंस कर रहा होता है primary key of another table, yes. अब यहाँ पे बिल्कुल पॉसिबल है कि यहाँ पे हो सकता है कोर्स आईडी की जगह कुछ और इसका नाम हो, नॉर्मल आईडी भी होगा, चलेगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं है दोनों स्कीमास के नेम सेम होने चाहिए, ठीक है। बट आपके माइंड में डाउट होगा अगर ये दोनों नेम सेम नहीं हुए, ये नेम कुछ और हुआ एंड ये नेम कुछ और हुआ, तो फिर कैसे पहचान में आएगा कि इधर ये प्राइमरी की है और इधर फॉरेन की, इसको हम बनाएंगे, वो पहचान में आएगा अकॉर्डिंग टू this data, ठीक है, डेटा के हिसाब से। क्या बात समझ में आ रही है? यस, क्लियर है, हाँ, ठीक है। तो the purpose of a foreign key is ensure referential integrity. Main important बात है, इसका जो मेन पर्पस है वो क्या है? Referential integrity. Yes, very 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 important, meaning that the relationship between the table are consistent, मतलब डेटा में कोई गड़बड़ी नहीं हो एंड वो डेटा कंसिस्टेंट रहे and the data remains accurate and reliable. बात समझ में आ रही है? सो इसका मेन काम ही यही होता है कि डेटा टेबल्स के अंदर क्या हो, सारा कंसिस्टेंट हो, सेम रहे, ऐसा कोई चेंजेस देखने को ना मिले। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फोर किसके लिए, स्टूडेंट वन ज़ीरो टू जिसके कोर्स आईडी है, जिसका नाम है सचिन, तो वो सही दिखना चाहिए, ठीक है। तो यही चीज़ है, रीडेबल होना चाहिए। तो foreign keys are crucial for maintaining the data consistency and ensuring that data related data in the linked correctly. बात समझ में आ रही है? यस। अब इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। प्रॉपर्टीज़ इन द सेंस कि जैसे प्राइमरी की की प्रॉपर्टीज़ थी कि वो नल नहीं होना चाहिए, बट फॉरेन की नल होगा चलेगा, फॉरेन की है ना नल होगा चलेगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। एंड इसकी बहुत सारा प्रॉपर्टीज़ और हैं, सो उस प्रॉपर्टीज़ को मैंने DBMS के नोट्स के अंदर कंक्लूड कर दिया। एंड यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि यूनिक, यूनिकनेस वाला कॉन्सेप्ट ज़रूरी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे वन ज़ीरो वन इधर भी दो बार आ सकता है, because primary की फिर हम मेंशन कर लेंगे ना, ठीक है। अगर मैं एक, एक और टेबल बना दूँ, जिस लाइक यहाँ पे मैं जीपीए की जगह अगर मैं ये टेबल हटा के लिख दूँ एड्रेस, तो एक ही बंदे के दो घर हो सकते हैं। यस, तो जिसका कोर्स आईडी 101 है और एक और कोई स्टूडेंट है जिसका कोर्स आईडी 101 है, मतलब स्टूडेंट आर्यन ही है, सेम ही स्टूडेंट है जिसका रोल नंबर 1 है, बट उसके दो घर हो सकते हैं, तो डिफरेंट एड्रेसेस हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप बता सकते हो कि फॉरेन की मल्टीपल भी हो सकती है, जबकि प्राइमरी की के अंदर सारी वैल्यूज़ यूनिक होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्राइमरी की और फॉरेन की के अंदर ये सारी चीज़ें बता सकते हो। क्लियर हो गई बात है? यस। इसके बारे में डिटेलिंग में और है नोट्स वगैरह के अंदर, जो कि मेन इंपॉर्टेंट फॉरेन की से रिलेटेड पॉइंट्स है। जस्ट लाइक फॉरेन की नल हो सकता है, फॉरेन की यूनिक भी हो सकता है, यूनिक नहीं भी हो सकता। जैसे हमने बता दिया, अगर एड्रेस की बात करें तो एक ही स्टूडेंट के मल्टीपल एड्रेस हो सकता है, तो इसका मतलब है यूनिकनेस वाला काम सिर्फ प्राइमरी की के अंदर, यूनिक सिर्फ प्राइमरी की होगी, फॉरेन की नहीं होगी, ठीक है। एंड यहाँ पे नल वैल्यू भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जबकि प्राइमरी की नल कभी नहीं होती, ठीक है। तो ये बात समझ में आनी चाहिए। क्लियर है हुई? यस भाई, क्लियर हो गई बात है। अब इसके बाद जो लास्ट चीज़ है which is called composite key, ये लास्ट की है एंड इसको भी जान लेते हैं। तो कंपोजिट की मतलब एक से ज़्यादा अगर की बन जाए तो उसको हम कंपोजिट कहते हैं, और यही काम है कंपोजिट की का, ठीक है। सो हम देख लेते हैं just like this, Aadhaar card and mobile number एक से ज़्यादा है बिल्कुल, एंड ये दोनों यूनिक वैल्यू देंगे बिल्कुल, तो हम इनको कंपोजिट की कहते हैं, ठीक है। सिंपल है? हाँ भैया सिंपल है, ठीक है। क्लियर होगी बात है? यस। तो composite key is a type of key in a relational database consist of two or more columns in a table. So दो या दो से ज़्यादा कॉलम्स अगर हम अपने टेबल के अंदर देखें और वो सब क्या हो, यूनिक हो, ठीक है, जिनको हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकें, तो वो सारी Keys क्या कहलाएंगी, मेरी कंपोजिट की कहलाएंगी, ठीक है। Unlike a single column primary key, तो ये सिंगल एक प्राइमरी की की तरह नहीं है कि देखो प्राइमरी की हमेशा सिंगल होनी चाहिए, ठीक है, बट कंपोजिट की में सिंगल की नहीं होनी चाहिए, एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा दो हो तीन हो फ़र्क नहीं पड़ता, बट एक से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। Which is composed of one attribute, primary key में एक ही होता है, बट की अगर हम बात करें कंपोजिट की में तो वहाँ पे कंपोजिट की में हम कह लेंगे कि मल्टीपल एट्रीब्यूट्स के साथ हम कह देंगे मिल के बना, जस्ट लाइक this, तो मल्टीपल एट्रीब्यूट से बना है, ठीक है। तो सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, एंड ये भी यूनिक ही होना चाहिए डेफिनेटली, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब आपको की कॉन्सेप्ट पूरे समझ में आ चुके हैं। तो हमने कितनी की समझ लिया अगर मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले हमने पढ़ा था सुपर की के बारे में, फिर हमने पढ़ा था कैंडिडेट की के बारे में, ठीक है, फिर हमने पढ़ा था प्राइमरी की के बारे में, फिर हमने अभी पढ़ा ऑल्टरनेट Keys, ठीक है, ऑल्टरनेट Keys, फिर उसके बाद हमने पढ़ लिया भाई फॉरेन की, ठीक है, लास्ट में हमने क्या पढ़ लिया, कंपोजिट की। सो ये सारी Keys हमने कंपोजिट Keys, ठीक है, ये सारी की हमने पढ़ ली है। अब एक एक करके इनका फटाफट यहीं पे रिकॉल कर लेते हैं। So first of all super key क्या है, सुपर की में सारी Keys आ सकती हैं जो कि यूनिक होंगी, ठीक है। तो एक से लेके एक कॉलम भी हो सकता है, मोर देन वन कॉलम भी हो सकते हैं, ये हमने देख लिया था। उसी का कुछ पार्ट कैंडिडेट की बन जाता है। कैंडिडेट की क्या होती है, उसमें मेन इंपॉर्टेंट बात है, कोई भी रिपीट नहीं होना चाहिए, तो मिनिमल सुपर की होती है कैंडिडेट की, ठीक है। एंड प्राइमरी की क्या है, कैंडिडेट की का ही पार्ट है, और प्राइमरी की हमेशा वन होगी, और जो सारी बच गई कैंडिडेट कीज़ हैं जो प्राइमरी की नहीं बन पाई वो अल्टरनेट कीज़ हो जाती हैं, बिल्कुल ठीक है। फॉरेन की क्या होता है, दो टेबल्स को लिंक करने का काम करता है फॉरेन की फॉर डेटा पर्पस, है ना। अगर वहाँ पे एक टेबल के अंदर कुछ स्कीमा के अंदर कुछ रह गया है, है ना, बट वो दूसरे टेबल के अंदर है, तो उन दोनों को लिंक कर सकते हैं with the help of foreign key. Foreign key null भी हो सकती है, यूनिक ऐसा हो ज़रूरी नहीं है, यूनिक भी होगी एंड नॉट यूनिक भी चल जाएगा फॉरेन की, बट प्राइमरी की यूनिक होनी चाहिए, नॉट नल होनी चाहिए, डुप्लीकेशन नहीं होना चाहिए। फॉरेन की में डुप्लीकेशन भी पॉसिबल है, ठीक है। लास्ट में कंपोजिट की देखा, सो प्राइमरी की के अंदर सिर्फ वन कॉलम हो सकता है, बट कंपोजिट की के अंदर एक से ज़्यादा कॉलम होंगे और ये सब यूनिक होंगे, ठीक है। क्लियर है बात। तो ये हमने एक शॉर्ट में भी लास्ट में ब्रीफ आइडिया दे दिया। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका है Keys का, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो लगातार प्रीवियस तीन वीडियोस के अंदर हमने की पढ़ा एंड दो वीडियोस के अंदर हमने आज ये और पिछले एक और वीडियो उसके अंदर हमने types of keys पढ़ा। सो मैं होप कर रहा हूँ कि True Engineer के सारे स्टूडेंट्स को ये समझ में आ चुका है। एंड यार आज के लिए इतने रखते हैं, फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।